नीज़कर साथियों देश और हर्याना के किसानों से जर्नल डायर सा व्यवार कर रही है भाजपपा जजपपा सरकार पहले मोधी खटर सरकارों ने तीन काले कानूनों से खेती का खून किया और अब भाजप्पा जजप्पा सरकार बरबरता पूरन लाठी चार्ज करवा किसान मजदूर का खून बहा रही है आज भाजप्पा जजप्पा की कायर सरकार ने करनाल में बेरहमी और बरबरता पूरण लाठी चार्ज कर एक बार फिर अंग्रेज के जर्नल डायर की याद दिला दी शांती प्रिये तरीके से विरोध कर रहे किसानों को जानुवरों की तरह दोड़ा दोड़ा कर पीटा गया दरजनों लहु लुहान हो गए सडकों पर खून चल रहा था और सेंकडों को चोटे आई एक बार फिर ये साबित हो गया कि अनदाता किसान के असली दुश्मन दुश यानी दुशन चोटाला मन यानी मनोर लाल खटर है बाजपपा जजपपा सरकार ने पिछले नो महीने से किसानों के हिस्से में लाठी चार्च, अश्रू गैस, नश्टर, कीले, सडक खोदना, पत्थर और और पानी की बोच्छारों की परताडना लिख दिये 25 नवंबर 2020 से आज तक किसान मजदूर के सीने पर मोदी और खटर सरकारों ने लगातार वार किया है और खून बायाया है 25 नवंबर को जब गांधी वादी तरीके से किसान शांति प्रिये तरीके से दिल्ली कूच कर रहे थे तो एक तरफ अंबाला बॉडर से लेकर दिल्ली तक दूसरी तरफ सरसा बॉडर से लेकर दिल्ली तक तिसरी तरफ पलवल बॉडर से लेकर दिल्ली तक और चौती तरफ राजस्थान बॉडर से लेकर दिल्ली तक लाठियां चलाई गई, नश्टर बिछाए गए, सडकें खुदवाई गई, लाठियां चलाई गई और किसानों के उपर पानी की बोच्छारें की गई और बार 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 पिछले नो महीने में, कभी अंबाला में, कभी कालका में, कभी पीपली कुरुकशेत्र में, कभी करनाल में, कभी पलवल में, कभी सरसा में, कभी जीन और रोतक में, बार बार किसानों को लाठियों से पीटा जाता है पर ना किसान की आवाज दबी न सर जुका न संकल्प तूटा एक बात साफ है साथियो के धर्ती के बगवान किसान पर ऐसी बरबरता एक दानव रूपी सरकार ही कर सकती है देश और हर्याना की सत्ता आज दानवों के हाथ में आ गई है जो भग्य विधाता अन दाता किसान के आतमा और शरीर को लहू लहान करने में लगे हैं करनाल में डूटी मेजिस्ट्रेट के सारवजनिक वीडियो से ये साफ है किसानों का सर फोडने किसानों के सर पर लट मार कर कातिलाना हमला करने ये साजिश एक आईएस अफिसर या डूटी मेजिस्ट्रेट ने नहीं की इस साजिश के शडियंतर कारी हरियाना के मुख्य मंतरी माने निये मनोरलाल खटर औरूप मुख्य मंतरी दुशन चोटाला है वो किसान जो खेत को खून और पसीने से सीच कर देश की भूख मिटाता है उसे बेरहमी और बरबरता पूरण तरीके से पीट पीट कर आज उसका खून बाहया जा रहा है कारण साफ है तीन काले कानूनों के माध्यम से तीन खेती विरोधी कानूनों के माध्यम से ये सरकार खेती को चंद पूंजी पतियों की द्योडी पर बेच देना चाहती है